नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। देखिए दोस्तों, बीज अनुदान जो खरीफ मौसम है उसके लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे शुरू किए जाने के लिए जो है एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो अगर आपको भी खरीफ जो मौसम होता है, जैसे कि धान हो गया, अरहर हो गया, सोयाबीन हो गया, मड़ुआ वगैरह वगैरह हो गया, उस पर जो है आपको बीज चाहिए और बीज पर अनुदान चाहिए, मतलब कि आपको जो है बहुत ही कम दरों पे सरकारी जो बीज होता है आपको चाहिए, तो अभी जो है आपको उसके लिए फॉर्म फिल करना होगा। क्योंकि बाद में बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें जो है बीज चाहिए, तो उस समय आपको बीज नहीं मिल पाएगा जब आप पहले से रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नहीं किए होंगे। तो कैसे फॉर्म को फिल करना है, कब से फॉर्म फिल होगा, उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। कौन से बीज पे जो है आपको कितना अनुदान मिलेगा, किस तरह से मिलेगा, सभी जानकारी हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, क्योंकि आप एक साइबर कैफ़े वाले हैं या फिर खुद आप जो है बीज यहाँ पे सरकारी लेना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। बीज अनुदान के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको जो है easy to net dot com पर आना है। आप अपने मोबाइल या फिर जो लैपटॉप होता है उसमें आप सर्च कर सकते हैं और आसानी से जो है easy to net dot com का जो ऑफिशियल website है यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे आपको आके सर्च करना होगा बिहार खरीफ बीज अनुदान 2023, ठीक है, क्योंकि खरीफ के लिए यहाँ पे आवेदन किया जा रहा है। तो आपके सामने जो है ये वाला आर्टिकल आएगा। वैसे इसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है, जहाँ से क्लिक करके आप इसको पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है सभी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। तो आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं और इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक है उसको भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। तो सबसे पहले कृषि विभाग के द्वारा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसको आपको यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के सामने क्लिक here का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। अब जैसे ही डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से पीडीएफ ही ओपन होगा, जिसमें ऑलमोस्ट सारा जानकारी यहाँ पे बता दिया गया है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है तीन प्रकार का जो है अलग अलग यहाँ पे कार्यक्रम के तहत जो है बीज का जो वितरण है वो किया जा रहा है, ठीक है। तो इसमें देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मुख्यमंत्री त्रियु बीज विस्तार योजना के अंतर्गत, ठीक है। इसमें आप धान और अरहर का जो बीज होता है नब्बे परसेंट तक जो है अनुदान के तहत आप यहाँ पे ले सकते हैं। इसको थोड़ा सा एक बार समझ लीजिएगा कि इस तरह से आपको कितना अनुदान मिलेगा। देखिए, अगर आप धान का बीज पे अनुदान पाना चाहते हैं तो इसमें आपको नब्बे परसेंट तक या फिर चालीस रुपये किलोग्राम में से जो भी न्यूनतम होगा उसके हिसाब से आपको जो है यहाँ पे अनुदान दिया जाएगा। आप जो है आधा एकड़ के लिए जो है धान का बीज यहाँ पे ले सकते हैं। यहाँ पे अधिकतम जो फसलवार बीज की जो मात्रा होगी, यहाँ पे फसलवार जो बीज की मात्रा होगी ना, उस छः किलो प्रति ग्राम के हिसाब से होगा। देखिए, जो बीज का अनुमानित मूल्य दर होगा वो बयालीस रुपये हो सकता है, जिसमें से आपको नब्बे परसेंट तक अनुदान मिलेगा, या फिर चालीस रुपये तक किलोग्राम जो है आपको जो भी इससे कम होगा। मान लीजिए अगर चालीस रुपये तो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि बयालीस रुपये किलो है तो चालीस रुपये आप किलो आप कैसे लेंगे, ठीक है। तो इसमें बयालीस रुपये में आप नब्बे परसेंट लेस करिएगा तो आपको उसके हिसाब से आपको यहाँ पे जो धान का बीज है आपको दिया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अरहर के लिए बोला गया है तो इसमें भी वही कंडीशन लगाया गया है, नब्बे परसेंट तक जो है आप यहाँ पे यहाँ पे अनुदान ले सकते हैं। इसमें अनुदान सहायता राशि दर यहाँ पे बोला गया है, जैसे कि एक सौ पच्चीस रुपये किलो यहाँ पे जो है अनुमानित इसका रेट है अरहर का, जिसमें से नब्बे परसेंट तक जो है अनुदान या फिर एक सौ तेरह रुपये तक जो भी कम होगा उसके हिसाब से आपको लगाया जाएगा। और आप इसके लिए एक चौथाई एकड़ यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू फाइव एकड़ तक आप यहाँ पे लेंगे, दो किलो ही आपको यहाँ पे मिलेगा फसलवार बीज की मात्रा के हिसाब से देखें तो, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया कि आपको जो है कितना अनुदान मिलेगा और फसलवार जो बीज की मात्रा होगी वो क्या होगी, मैंने यहाँ पे बता दिया है। अब यहाँ पे देखेंगे विशेष दलहन एवं तेलहन बीज वितरण का जो कार्यक्रम है उसके लिए भी बोला गया है कि अगर आप इसके तहत सोयाबीन या फिर उड़द लेते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जो है अस्सी परसेंट तक यहाँ पे अनुदान दिया जाएगा। मान लीजिए कि संतानवे रुपये किलो जो है इसका अनुमानित मूल्य है, इससे अस्सी परसेंट तक जो है आपको अनुदान मिलेगा। तो यहाँ पे एक एकड़ के लिए आपको मिलेगा पच्चीस किलो जो है आप यहाँ पे अधिकतम एक एकड़ के लिए ले सकते हैं और इसको आप आठ किलो जो है अधिकतम एक एकड़ के लिए ले सकते हैं। इसका भी रेट यहाँ पे एक सौ पच्चीस रुपये है, जिसमें आपको अस्सी परसेंट तक अनुदान यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे बीज वितरण जो कार्यक्रम है ये सबसे बढ़िया है, ठीक है। इसके तहत आप देखेंगे तो यहाँ पे जो धान होता है दस वर्षों से कम अवधि के जो प्रभेद होते हैं वो वाला आप धान का बीज लेना चाहते हैं तो आपको जो है पचास परसेंट तक जो है अनुदान यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे कि चालीस रुपये किलो धान होगा, ठीक है, तो यहाँ पे पचास परसेंट अनुदान आपको मिलेगा, तो बीस रुपये किलो आपको यहाँ पे जो है धान देखने को मिलेगा। अधिकतम जो है पाँच एकड़ के लिए आप ले सकते हैं और साठ किलो जो है अधिकतम यहाँ पे एक किसान को यहाँ पे धान का जो बीज है वो दिया जाएगा। सेम धान का जो दस वर्षों से अधिक वाला जो प्रभेद वाला होता है सेम वही चीज़ कंडीशन यहाँ पे अप्लाई होता है, पचास परसेंट तक आपको अनुदान मिलेगा। यहाँ पे देखिए आप जो है पंद्रह रुपये किलो ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पचास परसेंट बोला गया है, जैसे चालीस रुपये किलो है और पचास परसेंट बोला गया है तो इसके हिसाब से बीस रुपये हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये बात यहाँ पे बोला गया है कि पंद्रह रुपये जो है किलोग्राम में से जो भी न्यूनतम होगा, यानी कि इसमें से जो भी न्यूनतम होगा तो इसमें से न्यूनतम यही हो रहा है, तो पंद्रह रुपये किलो ही आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एक किसान को जो है साठ किलो जो धान का बीज है वो इसके तहत मिल जाएगा। यहाँ पे ज्वार है, ज्वार के लिए भी बोला गया है, मड़ुआ है, सावा है, तो इसको भी एक बार देख लेंगे, इसमें मुझे नहीं लगता कि बताना पड़ेगा, ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दिया है, उसके हिसाब से आप निकाल लेंगे। अनुदान के साथ आपको बीज का जो रेट है लगेगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे होगा। तो ऑनलाइन आवेदन के रिगार्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं कि बोला गया है इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप जो डीबीटी एग्रीकल्चर बिहार का ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे जा सकते हैं, या फिर बी आर बी एन का जो पोर्टल होता है वहाँ से भी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है पंद्रह अप्रैल से शुरू होगा और तीस मई के बीच में जो है आवेदन आप करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह से शुरू हो रहा है और तीस मई तक जो है फॉर्म को आप फिल करेंगे।
और फॉर्म आप चाहें तो कॉमन सेंटर से भरवा सकते हैं, साइबर कैफ़े से भरवा सकते हैं, स्वयं खुद से आप इंटरनेट मोबाइल से भर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने का अंतिम तिथि है तीस मई तो रखा गया है जैसे कि मैं बताया, लेकिन बीज वितरण करने का जो अंतिम तिथि है वो पंद्रह जून रखा गया है। तो इसमें देखिए होता क्या है कि सबसे पहले आपको आवेदन करना होता है। आवेदन करने के बाद जैसे ही आप आवेदन करते हैं तो आपका जो भी आवेदन का डेटा है वो जो है किसान जो समन्वयक होते हैं यानी कि किसान कोऑर्डिनेटर होते हैं उनके पास चला जाता है। अब क्या होता है कि जब भी बीज वितरण का कार्यक्रम होता है उस समय किसान जो कोऑर्डिनेटर होते हैं आपको सूचना देते हैं कि यहाँ पे जो है बीज का वितरण की जाएगी, जहाँ से आप आकर अपना जो बीज है वो प्राप्त कर लें। इसमें होता क्या है कि उनके द्वारा जो है एक ओटीपी सेंड किया जाता है, उस ओटीपी को आपको बतानी होती है और उसके बाद आपका जो बीज होता है आपको दे दिया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे बीज पहुँचाने के लिए जो है होम डिलीवरी की भी व्यवस्था किया हुआ है कृषि विभाग, तो उसके लिए अगर आप अलग से पेमेंट करते हैं, डिलीवरी का चार्ज देते हैं, तो किसानों के घर तक जो है पहुँचाया जाएगा बीज। वो मतलब ऑनलाइन करते समय आपको ऑप्शन चूज करने का मिलेगा कि आप होम डिलीवरी का सुविधा लेना चाहते हैं, तो वहाँ पे आप यस करेंगे तो कुछ एक्स्ट्रा आपको चार्ज देना होगा और आपका बीज जो है जब भी वितरण होगा वो घर तक पहुँचा दिया जाएगा। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जब भी ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा यानी कि पंद्रह से शुरू हो रहा है तो यहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा जिसके माध्यम से आकर फॉर्म को फिल कर लीजिएगा और कहिएगा तो एक अलग से वीडियो बनाकर आपको जानकारी दे देंगे। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि कौन-कौन से बीज पे जो है आपको कितना अनुदान मिलेगा और किस तरह से इसके लिए फॉर्म को फिल कर सकते हैं। हालांकि फॉर्म अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, मैंने बता दिया ही कहाँ से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। आप कहेंगे तो उस समय एक फॉर्म फिल करके आपको बता देंगे किस तरह से फॉर्म को फिल करना है। तो ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी बता दिया है। अभी आप इसका रजिस्ट्रेशन करेंगे तब जाकर जो है उस समय आपको धान का जो बीज होता है या फिर अरहर का जो बीज होता है, सोयाबीन का या फिर मड़ुआ का जो बीज होता है आपको उस समय दिया जाएगा। तो अभी जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे कि रजिस्ट्रेशन मैंने आपको बताया कि पंद्रह अप्रैल से लेकर यहाँ पे आपका जो है और कब तक एप्लीकेशन फॉर्म फिल होगा उसके रिगार्डिंग मैंने बात किया हुआ है, तो उसके अंदर आपको फॉर्म को फिल करना है, उसके बाद ही आपको बीज यहाँ पे दिया जाएगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।